नमस्कार, मैं स्वर्ग से संजय शर्मा बोल रहा हूँ। आप लोग प्लीज मेरी इस लाइन को सुन के हंसिएगा मत। मुझे एहसास हो रहा है कि जैसे मैं स्वर्ग में हूँ और स्वर्ग से आप लोगों से बात कर रहा हूँ। दरअसल इतनी तेजी से पूरे देश में एक घटनाक्रम चला, सुबह से मेरे पास फोन की लाइन लग गई, संजय शर्मा नहीं रहे। हुआ यूं कि कल शाम को मेरे किसी मित्र ने, विनोद सिंह जी हैं, उन्होंने एक ट्वीट किया, उस पर उन्होंने लिखा, ये मैं क्या सुन रहा हूँ, लगभग साल भर से YouTube पर राज करने वाले, देश में सबसे ज़्यादा देखे जाने वाले लखनऊ की शान, बेखौफ बेबाक 4PM के संजय शर्मा नहीं रहे, ईश्वर करे ये खबर गलत। और ये ट्वीट देखते देखते सोशल मीडिया पे वायरल हो गया। अब वो वायरल हुआ तो लोगों में एक, जो मुझे प्यार करते हैं उनके अंदर बेचैनी बढ़ना स्वाभाविक थी। देर रात को शायद ये ट्वीट वायरल हुआ। तो मैं शुरुआत करता हूँ कि जब मैं देर रात तक कल कश्मीर में हूँ, हालांकि आप ये कह सकते हो कि वाकई में तुम स्वर्ग में हो, धरती का स्वर्ग कहा ही जाता है कश्मीर को, तो मैं कश्मीर में हूँ तो एक तरह से स्वर्ग में हूँ। लेकिन कुछ भाई बंधुओं ने मुझे बाकायदा स्वर्ग में पहुंचा दी। कुछ मेरे ज़्यादा चाहने वाले कह सकते हैं तुम स्वर्ग में नहीं, तुम नरक में जाओगे, तुम लोगों ने तुमने बहुत लोगों का दिल दुखाया है। अ, दिल दुखाने के अलग अलग अर्थ निकले निकलेंगे। बीजेपी IT की सेल के लोग कहेंगे हमारा दिल दुखाए, कुछ और लोग कहेंगे हमारा दिल दुखाए। लेकिन मेरी इंटेंशन किसी को दिल दुखाने की कभी नहीं रहती। तो मैं स्वर्ग से मैंने सोचा कि कुछ संवाद आप लोगों से कर लिया जाए, बता दिया जाए। हुआ यूं कि मैं देर रात तक काम करता रहा, कश्मीर की कुछ स्टोरी थी तो 2-3 बज गए सोते सोते। सुबह जब उठा तो देखा मैंने कि मेरी पत्नी की कई सारी मिस कॉल पड़ी हुई हैं। तो आमतौर पे सुबह सुबह इतनी मिस कॉल आना, मुझे लगा कि क्या, अचानक क्या बात हो गई। मैंने कॉल किया, थोड़ी मायूसी थी आवाज़ में, बोले तुम ठीक हो? मैंने कहा क्यों, क्या सपना अपना देखा कोई? बोले नहीं, बहुत सारे लोगों के ग-, खराब खराब फोन आए। मैंने कहा खराब खराब मतलब? बोले अरे कहीं किसी ने कुछ लिख दिया कि तुम नहीं रहे। तो मैंने उसको अपने हाथ की लकीरें दिखाई, मैंने कहा इसमें इतनी उ-, बड़ी उम्र की लाइन है कि ये लाइन हिलने वाली नहीं है अभी, तो मैं भी बहुत साल तक जिंदा रहने वाला हूँ, बुढ़ापा मतलब पूरा भरपूर बुढ़ापा काटने वाला हूँ। फिर मैंने देखा लाइन लग गई, मतलब दोपहर के 1 बज गए कश्मीर में मुझे एक आध जगह रिपोर्टिंग करने जाना था, लेकिन इतने फ़ोन, इतने फ़ोन मेरे शुभचिंतकों के, मेरे दोस्तों के, संजय जी सब ठीक तो है, बड़े-बड़े पत्रकारों के, सब ठीक तो है। तो मुझे लगा कि मैं बता दूं आप लोगों को कि भाई मैं जिंदा हूं, पूरी तरह से जिंदा हूं, मानसिक रूप से, शारीरिक रूप से, सब तरह से जिंदा हूं, बहुत खुश हूं, आराम से हूं, कश्मीर में बढ़िया रिपोर्टिंग कर रहा हूं, कश्मीर के लोगों से बात कर रहा हूं, तो आप लोग परेशान मत होइए। दरअसल सोशल मीडिया है ही ऐसी, सोशल मीडिया में तलवार की धार है।
पिछले दिनों जो घटनाक्रम चल रहा है उस पर मैं कोई टिप्पणी नहीं करूंगा, क्योंकि मेरे सब संगी साथियों ने कहा कि मुझे किसी विवाद में नहीं पड़ना चाहिए, किसी के ऊपर कोई टिप्पणी नहीं करना चाहिए। हालांकि मैंने कर दी थी टिप्पणी, तो मुझे लगा कि हाँ, मुझे खुद अपनी बात कहनी चाहिए, दूसरे किसी पे कोई आक्षेप नहीं लगाना चाहिए। तो मैं शुरुआत में मैं हालांकि ये सब बातें पहले भी कह चुका हूँ, मैं फिर कह रहा हूँ कि जो एक मेरे बड़े मित्र ने ये कहा मुझसे, बड़े व्यंग में मुझसे कहा, बड़े बीजेपी से जुड़े हुए थे कि बोले संजय जी आप दूसरों की मजाक उड़ाते हैं, आप लोग भी तो खाप पंचायत टाइप के हैं। मैंने कहा मैं आपकी बात समझा नहीं। बोले जैसे खाप पंचायत होते हैं, अगर उनके मन का कोई फैसला नहीं हुआ तो सर कलम कर देते हैं। तो आप लोगों का क्या कहाँ लोकतंत्र है, जो आप लोग एक विचारधारा के हो वहाँ का लोकतंत्र है। आप मोदी जी को कोसते हैं, बीजेपी को कोसते हैं कि अगर वो लोग कोई अपने मन के खिलाफ बात होती है तो कहते हैं पाकिस्तान चले जाओ। तो आपके यहाँ भी तो कोई अपनी बात कह ही नहीं सकता, एक विचार पेश नहीं कर सकता, क्योंकि खाप पंचायतें आपके खिलाफ फैसला कर देंगे, सब खाप पंचायतें एक हो जाएंगी। तो मैं हंसने लगा, मैं कहा नहीं ऐसा कुछ नहीं है, हर व्यक्ति का कुछ गुस्सा कुछ हो सकता है और ये बड़ी अच्छी बात है। मैंने कहा कि दुनिया में सबके पास एक दौलत होगी, मेरे पास एक माँ है, पिता है, और माँ और पिता मेरे, चूंकि मेरे पिता नहीं रहे, माँ है मेरी, लेकिन आप सब दर्शक भी मेरे माता पिता जैसे हैं, आप सब मेरे गार्जियन जैसे हैं, आप सब मेरे छोटे भाई जैसे हैं, मेरे परिवार का हिस्सा है। मैं सपने में भी नहीं सोच सकता कि मैं इस अपने इस बड़े से विशाल से परिवार को कभी धोखा दे सकता। लोगों ने बड़ा चलाया, मतलब अब ट्रेंड चलने लगा, मैं देख रहा था TWITTER पे कीवर्ड चलने लगा संजय शर्मा, तो लोगों ने बड़ा चलाया कि 4PM बिक गया, अडानी के हाथों बिक गया। तो मैंने पहले भी एक दिन राजीव रंजन के संग बातचीत हुई तो मैंने उस पर वीडियो में डाला था, मैं कहा ये पहला सौदा होगा जब जिसने खरीदा वो कह रहा है कि हमारे खिलाफ लगातार बोलो, क्योंकि जिससे मैंने ये वीडियो बोला जिसपे विवाद हुआ, पहले तो मैं एक बात स्पष्ट कर दूं, उस पूरे वीडियो को आप एक नहीं दो बार सुन लीजिएगा। मैंने कहीं नहीं कहा कि अडानी पर सवाल करने वाले राष्ट्रद्रोही हैं, देशद्रोही हैं। लेकिन कई लोगों ने इस बात को प्रचार किया कि जैसे मैं कहने मैंने ये बात कही है कि जो अडानी पे सवाल करेगा वो देशद्रोही है। मैं इसलिए नहीं कह सकता क्योंकि मेरे चैनल पर उस दिन जो ये वीडियो लोड हुआ उसी दिन अडानी के खिलाफ भी वीडियो लोड हुआ। मैं ना काहू से दोस्ती ना काहू से बैर के सिद्धांत का पालन करता हूँ, सत्ता के विरोध में रहता हूँ, सत्ता इनकी हो सत्ता उनकी हो। 2014 से पे आप मेरे FACEBOOK पे जाएंगे तो 2014 से पहले जो सवाल मैं आज मोदी जी से कर रहा हूँ वही सवाल मैं मनमोहन सिंह जी से किया करता था। uttar pradesh का रहने वाला हूँ, जो आज Yogi adityanath से सवाल कर रहा हूँ वही सवाल Akhilesh Yadav से किया जा सकता है, करता था और लगातार करता था। बड़ी मजेदार बात बताऊं, मेरा अखबार भी है, 4PM के नाम से अखबार भी है। 2016-17 के आसपास की बात हो कि एक साहब ने बड़ा सा विज्ञापन दिया मेरे को, भाई संस्थान चलाना है तो विज्ञापन वगैरह तो आती हैं, हम लोग छापते भी हैं।
उसके एक डेढ़ महीने बाद एक रिपोर्टर मेरे उन्हीं के खिलाफ एक खबर लेके आया, वो खबर छपी, तो उनका फ़ोन आया कि भाई हमने तो आपको विज्ञापन दिया था, आपने हमारे खिलाफ खबर छाप दी। तो मैंने कहा कि अगर आप विज्ञापन देते समय मुझसे ये पूछ लेते कि आपके खिलाफ कोई खबर नहीं छपेगी तो मैं आपका विज्ञापन कभी नहीं छापता। एक मित्र है मेरा जो पंजाब केसरी में काम कर रहा है, हमारे दो कमरों का सेटअप था, एक में मेरा ऑफिस था और एक में अखबार का दफ्तर था, दो बराबर बराबर कमरे जुड़े हुए थे। तो मुझे अभी तक याद है, समाज कल्याण विभाग के खिलाफ एक खबर छपी, वो लेकर आया, वो मैं पेज बनवा रहा था, वो खबर आई तो खबर लग, लगने लगी। तो मैंने अपने उस रिपोर्टर से पूछा कि तुम क्या जानते हो डायरेक्टर समाज कल्याण को? बोला नहीं सर मिला नहीं हूँ, लेकिन फ़ोन पे बात ही ज़रूर हुआ। मैंने कहा ठीक है, बढ़िया से लगा दो खबर। मैं चाय पीने आ गया, तो सज्जन मेरे पास बैठे हुए थे, वो डायरेक्टर समाज कल्याण थे। इस कमरे में उनके खिलाफ खबर छप रही थी और इधर वो मेरे संग चाय पीने आए थे, मेरे पुराने दोस्त थे। ये बात मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ कि ना काहू से दोस्ती ना काहू से बैर। अंबानी जी हों, अडानी जी हों या कोई भी जी हों, मुझे 100 करोड़, 200 करोड़, 500 करोड़, 1000 करोड़, इससे भी ज़्यादा अगर पैसे देकर मुझसे ये कहें कि ये रहे पैसे, तुम हमारे खिलाफ खबर मत दिखाना, तो मैं आज आपसे वादा कर रहा हूं कि दुनिया की कोई ताकत नहीं बनी जो 4 PM को इस बात के लिए प्रेरित कर सके, मुझे इस बात के लिए आगे बढ़ा सके कि मैं किसी से ये सौदा कर लूं कि हाँ भाई अब, अब चैनल पे तुम्हारे खिलाफ खबर नहीं दिखाई जाएगी, क्योंकि ये सौदा आपके विश्वास का है, ये सौदा आपके भरोसे का है। और मैं जितना विश्वास, जितना ताकत आप पे करता था, आपके, आपकी मेरा, मेरा क्या है, मैं बड़े छोटे से जगह से उठ के आया, बहुत मेहनत करी, बहुत छोटे सी रिपोर्टिंग शुरू करी, लखनऊ में आया, मुझे कोई जानता नहीं था, संघर्ष के दौर में मैंने स्थापित किया, अखबार स्थापित किया, यूट्यूब चैनल हुआ, सरकार पीछे पड़ी थी तब मैंने कई बार बोला भी है, सरकार 10 करोड़ रुपए साल देने को तैयार थी, हम सरकार के खिलाफ ना बोले, मना कर दिया तो आर्थिक अपराध अनुसंधान की जांच सेटअप कर दी गई, छह छह इंस्पेक्टरों की टीम बना दी गई, सरकार ने एसटीएफ मेरे पीछे लगी, मेरे पे क्रिमिनल डिफेमेशन के सूट हुए, मेरा सरकारी मकान 100 पुलिस वाला आके मकान खाली करा दिया गया, मेरे को सचिवालय पास तक नहीं दी गया, ये तमाम बातें की गई। मैं घमंड नहीं कर रहा, मतलब मेरे मित्र ने एक वीडियो बनाया कि मैं अहंकार नहीं कर रहा, लेकिन आपकी ताकत थी जिसके दम पे मैं इस सरकार से या किसी भी विचार से लड़ता रहा कि नहीं मैं अपनी जगह ठीक हूँ, सरकार से सवाल करना मेरा काम है। इस, इसने मुझे ताकत दी, इसने मुझे यहाँ तक पहुंचाया। तो इस पूरे एपिसोड के बाद ये ताकत मेरी 10 गुना बढ़ गई। कैसे बढ़ी वो भी मैं आपको बताता हूँ। जिस तरह ये अटैक हुआ, एक दो नहीं दर्जनों कोने से अटैक हुआ, उसने मेरी पूरी टीम को हैरान कर दिया कि इतनी तो कोई बात नहीं है, आपने तो पूरे वीडियो में कहीं कहा ही नहीं है कि अडानी पे सवाल करने वाले देशद्रोही हैं, ये बातें क्यों प्रचारित की जा रही हैं। एक दो दिन मैंने कहा कि बोलने दो ना, क्या फायदा है, जब आप एक ऊंचाई पे हो तो लोग आप पे पत्थर फेंकेंगे फेंकेंगे तो आप अवॉइड करो। लेकिन मैंने देखा कि फिर वो एक तरह से अलग-अलग एंगल से हमले होने लगे।
तो मेरी टीम ने कहा कि सर जिस हिसाब से हमले हो रहे हैं, हिसाब से हमारे कम से कम पाँच दस लाख सब्सक्राइबर कम हो जाएंगे। हम बासठ लाख दस हज़ार के आसपास सब्सक्राइबर या बासठ लाख पाँच हज़ार के आसपास सब्सक्राइबर थे जब ये हमने वीडियो बोला हमले शुरू हुए। तो मुझे भी लग रहा था कि शायद मेरे कम से कम दस लाख सब्सक्राइबर कम हो जाएंगे, क्योंकि लोग जिस हिसाब से गुस्से थे, और मैं उनके गुस्से को जायज मान रहा था, क्योंकि उनको उनको लग रहा था कि उनके संग धोखा हो गया। धोखा इसलिए हो गया कि मेरी बात में नहीं, सबने एक तरफ से कहना शुरू कर दिया 4PM बिक गया, बिक गया। अब मैं बहुत ज़्यादा बोल नहीं रहा था, बहुत ज़्यादा बता नहीं रहा था, तो उनको लगा कि वाकई में ये सब लोग सही कर रहे होंगे। इस हंगामे में कोई ये नहीं देख रहा था कि क्या इस वाकई में इस चैनल पे अडानी के खिलाफ खबर गई है या नहीं गई है। लगातार हमारे यहाँ अडानी के खिलाफ जा रही थी। हमारे एक साथी ने, वो दुखी थे, उन्होंने मेरे खिलाफ ही एक वीडियो बना के भेजा मयूर जानी ने कि संजय भाई आपको ऐसा नहीं करना चाहिए था, एथिकली नहीं है। अब मुझे बताइए ऐसे कितने संपादक होंगे जो अपने चैनल में अपनी खिलाफ वीडियो आए उसको लोड करा दें। मैंने टीम से कहा ये भी लोड कराओ, सारी बातें जनता तक जानी चाहिए, असहमति के सिर जाने चाहिए। जिस दिन अडानी के पक्ष में आते अडानी के खिलाफ भी खबर थी, उसे दो दिन पहले भी खबर थी, सबसे ज्यादा खबरें अडानी के खिलाफ हमारे चैनल पे थी। लेकिन लोगों के मन में एक भ्रम की स्थिति पैदा करना एक लोगों की कोशिश थी, वो हमले जारी रहे। लेकिन मुझे हैरानी ये हुई जब मेरी रिसर्च टीम है उसने वो आईडी पहचानना शुरू करी जो भरपूर कमेंट कर रहे थे। फिर वो आईडी पहले भी हमला कर चुकी थी। तब उसने कहा सर ये तो पेड पेड हमला है। मैं ये नहीं कह रहा कि जो लोग कमेंट कर रहे हैं सब पेड होंगे, उसमें से पाँच दस परसेंट ऐसे हैं जो रियल में निश्चित रूप से मेरे दर्शक होंगे, उनको बुरा लगा होगा वो लिख रहे होंगे, लेकिन वो आईडी में से बहुमत के साथ वो पेड आईडी थी। और उस पर भी मुझे दस गुना ज्यादा हैरत तब हुई कि कांग्रेस सोशल मीडिया के पक्ष में जो लोग लिखते रहते थे, जो कांग्रेस के पक्ष में लिखते रहते थे, उन्होंने भी मुझ पर हमला बोला। उसमें से एक बड़े चर्चित सज्जन है, मैं उनको बहुत पसंद करता, आज भी करता हूँ, उन्होंने कस के हमला बोला। तो मैंने कहा कि अब तक तो मैं सोचता था बीजेपी की IT cell, ये कांग्रेस के जो IT cell के लोग हैं ये मुझ पे क्यों हमला कर रहे हैं। फिर एक लंबी सी कहानी पता चली कि देश का एक और पूंजीपति, उसकी टीम मेरे पीछे लगी, कांग्रेस से कुछ लोगों को सेट किया गया कि आप भी हमला करो। तो मैं कहा यार ये बढ़िया है, इधर बीजेपी IT के सेल के लोग, इधर कांग्रेस IT के सेल के लोग, और निशाना 4PM। तो मैं आपको ये बता रहा हूँ कि मुझे लगा कि पाँच दस लाख सब्सक्राइबर कम हो जाएंगे। फिर एक साइट है, WEBSITE सोशल ब्लेड, मैं पहले भी जिक्र कर चुका हूँ, कभी आपको किसी यूट्यूबर की स्थिति जानना हो तो इस साइट पे जाइएगा, स्पेलिंग बता दे रहा हूँ, S O C I A L, social B L A D E blade, social blade dot com पे जाइएगा, उस पर खोलेंगे आप तो पूरा यूट्यूब के बारे में आपको पूरी चर्चा आ जाएगी कि इसके कितने सब्सक्राइबर कितने दिन में पड़े। मेरी टीम ने चहकते हुए मुझे कल रात को बताया कि सर सब्सक्राइबर तो हमारे कम ही नहीं हुए।
हमारे पास जो भरोसा था वो लोगों ने बनाए रखा। हमारे सब्सक्राइबर तो इंक्रीज हो रहे हैं, जैसे अनुपात में बढ़ रहे हैं उससे ज़्यादा ही बढ़ रहे हैं। मैंने ईश्वर को धन्यवाद दिया और आप सब लोग मेरे लिए ईश्वर समान हैं। इस दुख की घड़ी में, इस हमले की घड़ी में आप मेरे साथ चट्टान की तरह खड़े रहे। अगर वास्तव में ये अफवाह पे यकीन करने वालों की संख्या इतनी बड़ी होती जितनी कही जा रही है, तो आज मेरे सब्सक्राइबर बासठ लाख चालीस हज़ार ना होके, उस हमले के समय जो बासठ लाख पाँच हज़ार थे वो बासठ लाख चालीस हज़ार ना होके आज वो पचास पचपन लाख पर रह गए होते। इस बात का सबूत है कि मेरे लोगों ने, मेरे पास दुनिया भर के लोगों का संदेश आया कि संजय जी हमें आंखें बंद करके आप पे यकीन है। फिर हमने आपके चैनल पर जाके वीडियो देखे जिस वीडियो में ये तमाम बातें की गई थी जो अडानी के खिलाफ थी। तो ऐसा नहीं हो सकता कि अडानी ने आपको खरीदा और फिर आप उसके अडानी के खिलाफ ही चले आ रहे हो। तो मैंने उनको वो वाला किस्सा बताया कि एक साहब ने विज्ञापन दिया, उनको उम्मीद थी उनके खिलाफ कभी नहीं छपेगा। मैंने कहा भाई साहब अंबानी जी भी अगर मुझे हजार करोड़ रुपए देंगे और ये कहेंगे कि विज्ञापन है तुम्हारे लिए, मैं बिल्कुल ले लूंगा, अखबार में छापूंगा, चैनल पे चला दूंगा विज्ञापन, लेकिन अगर डील ये होगी कि खबर नहीं छपेगी तो वो मैं हाथ जोड़ के मना कर दूंगा, वो दुनिया की कितनी बड़ी दौलत है। ये मैं आपसे वादा दिला कर रहा हूँ, वादा दिला रहा हूँ आपको। और आप मेरे साथ बने रहे, आप मेरे साथ खड़े रहे, तो अब यह जिम्मेदारी मेरी पांच गुना बढ़ गई। हो सकता है मैंने गलती में भावनावश आपका दिल दुखाया हो, आपको मेरे कुछ शब्दों से आहत हुए, तो मैं इसके लिए खेद व्यक्त करता हूँ कि आपके इस भरोसे को अगर मेरी किसी वजह से चोट लगी है तो मैं निश्चित रूप से इसके लिए सॉरी बोलता हूँ। लेकिन यकीन मानिए, इंटेंशन मेरी बिल्कुल ऐसी नहीं थी। इंटेंशन मेरी सरकार के लिए जो सवाल पूछने थे वो वैसी थी, आज भी रहेगी। मैंने उन सज्जन से, एक सज्जन से फोन आया, मैंने उनसे कहा कि अडानी जी किसी चैनल को खरीदेंगे तो पहली शर्त तो ये होगी ना कि मोदी जी के खिलाफ नहीं बोलना है। यहाँ तो ऊपर से नीचे तक आप उठा के देख लो कि सरकार पे सवाल उठा रहे हैं, तो ये बिका कैसा। फिर एक और मित्र ने मुझे थ्री इडियट का वो क्लिप भेजी, मैं वो आपको चला नहीं सकता क्योंकि वो चलाऊंगा तो कॉपीराइट आ जाएगा, लेकिन उसमें एक ये डायलॉग डायलॉग था थ्री इडियट का कि भाई अगर दोस्त अपना दोस्त फेल हो जाए तो बुरा लगता है, लेकिन दोस्त टॉप कर ले तो और बुरा लगता है। तो मेरे एक मित्र ने कहा कि आप लगभग दस महीने से देश में सबसे ज़्यादा व्यू वाले चैनल बन गए हो और आप दूसरा मिर्ची और लगाते रहते हो। आ, मेरे एक बहुत चूंकि प्यार भरे लोग हैं, सलाह देते हैं, सबका सलाह का सम्मान है। उन्होंने कहा ये जो आप FACEBOOK पे, ये TWITTER पे अपनी घूमने फिरने की फोटो डालते हो, ये मत डाला करो आप, ये सब मत दिखाया करो, आप बहुत दुखी हो, परेशान हो, ऐसे ही चित्रण किया करो कि जनमानस को ये पसंद आता है। तो मैंने कहा भाई उम्र के इस पड़ाव पे आके, चैनल के इस पड़ाव पे आके, मैं जब शुरू से अपनी ज़िंदगी में नाटक नहीं किया तो मैं अब क्यों करूँगा। मैं खुश होता हूँ, मैं खुश के फोटो डालता हूँ, मैं घूमता हूँ तो घूमने के फोटो डालता हूँ, मैं कहीं पिकनिक मना रहा हूँ तो उसके फोटो डाल रहा हूँ, परिवार के संग घूम रहा हूँ तो फोटो डाल रहा हूँ। अब आप मुझे बताइए कि क्या मुझे नाटक करना चाहिए? मुझे बड़ा दर्द हो, बड़ा दुखी और बड़ा परेशान नजर आना चाहिए, मैं बहुत दुखी हूँ, मैं हाहाकार मच गया है, या मैं जैसा हूँ मुझे वैसे ही दिखना चाहिए? इस बात के बारे में जरूर बताइएगा। तो अगर किसी ने कमेंट किया तो मैं उससे हाथ जोड़ के माफ़ी मांग रहा हूँ। मैं उनके प्रति बिल्कुल भी मेरे मन में कोई खराब विचार नहीं, मैं उनके लिए नहीं कह रहा, लेकिन जो पेड एक आप लोगों में बहुत सारे दर्शक जानते नहीं होंगे, जो जो आपने दो दो रुपए वाले ट्रोल वाली कहानी सुनी होगी कि दो दो रुपए लेके ट्रोल किया जाता है, दो दो रुपए लेके ट्वीट किया जाता है, दो दो रुपए लेके कमेंट किए जाते हैं, तो उसकी एक बड़ी आरपी की फौज हमारे यूट्यूब के वीडियो के नीचे जुटी कि हम जो बोलें उसके नीचे निरे सारे कमेंट ऐसे डाल दो, अडानी हाथ बिक गया, अडानी का हाथ बिक गया, तो लोगों के मन में भ्रम की स्थिति पैदा होगी। तो ये अभियान भी चलाया गया और उन पूंजीपति महोदय को बहुत बहुत शुक्रिया कि उन्होंने इतने बढ़िया अभियान चला के और मेरे को और मजबूत कर दिया। हाँ, ये बात सही है कि अगर मेरे सब्सक्राइबर वाकई में पाँच दस लाख कर गए तो शायद मुझे बहुत परेशानी होती, लेकिन मैं फिर आखिर में ये कहूँगा, स्वर्ग से कह रहा हूँ कि आपने मेरे साथ खड़े रह के जो मुझे ताकत दे दी, उसने मेरे जीवन की एक नई दिशा बदल दी। उसने ये बता दिया कि लोग कितना भरोसा करते हैं और लोगों का भरोसा दुनिया की सबसे बड़ी ताकत होती है। मैं आपसे वादा कर रहा हूँ, कभी नहीं पलटूंगा, पलटूंगा तो बताऊंगा, और बताने का सवाल नहीं होता क्योंकि कभी पलटूंगा नहीं। सरकार की आंख में आंख डाल के सवाल पूछता था, सवाल पूछता हूँ और सवाल पूछता रहूंगा। आपके अपने परिवार का सदस्य था हूँ और रहूंगा। कमेंट करने वाले जो लोग हैं, जो बहुत ज़्यादा व्याकुल हैं, मेरी मेल आईडी मैं आपको डिस्प्ले कर रहा हूँ, ये व्हाट्सएप नंबर डिस्प्ले कर रहा हूँ, आराम से अपनी बात कहिए, अपने परिचय के साथ बात करिए तो मैं जवाब जरूर दूंगा। लेकिन आपकी अगर आईडी में लिखा होगा अफलातून, आपकी आईडी में लिखा होगा बड़े मियाँ, तो शायद मैं जवाब नहीं दूंगा, क्योंकि मुझे पता ही अफलातून और ये बड़े मियाँ एक फेक आईडी होती हैं, किसी पे हमला करने के लिए बनाई जाती हैं। तो मेरे सभी दर्शकों का मैं फिर हृदय से आभार व्यक्त करता हूं और किसी को मेरी किसी बात से दुख पहुंचा हो, मैंने भले ही किसी के बारे में भी बोला उनको भी दुख पहुंचा हो, तो मैं उनसे भी खेद व्यक्त करता हूं, क्योंकि मैंने जीवन के एक सिद्धांत में, मेरे एक बहुत अच्छे मित्र हैं रवि जी नाम है, उन्होंने मुझे सिखाया कि जीवन में जब आप ऊंचाइयां धीरे धीरे बढ़ रहे होते हैं तो बहुत सारी निगाहें आपके ऊपर लगी होती हैं, लेकिन तब आपका काम ये होता है कि आप किसी भी विवाद में मत पड़िए, जिस काम में अपने जुटे हों। अर्जुन की, जैसे अर्जुन को सिर्फ चिड़िया की आंख दिखती थी, आपका लक्ष्य होना चाहिए कि लोगों के जो समस्याएं हैं, लोगों की परेशानियां हैं, लोगों की आवाज़ है, वो लोगों तक पहुंचते रहे। तो मैं फिर सर से बोल रहा हूँ संजय शर्मा, और जिन लोगों ने ये प्रचारित किया कि संजय शर्मा नहीं रहे, उनसे एक रिक्वेस्ट है, अब से तेरहवें दिन बाद, तेरह दिन बाद तेरहवीं होती है ना, तो अब से तेरह दिन बाद मेरा पता रहता है नीचे, एक किलो बेसन के लड्डू जरूर भिजवा दीजिएगा। मेरी तेरहवीं है तो कम से कम मुझे तो लड्डू खाने का हक होता है, बेसन के लड्डू मुझे बहुत पसंद है, तो कृपया करके तेरह दिन बाद थोड़े से लड्डू, भले दो लड्डू भिजवा दीजिएगा। जिन लोगों ने कहा संजय शर्मा नहीं रहे, मैं उनका भी हृदय से आभार व्यक्त करता हूँ। लोग कहते हैं कि जब किसी के मौत की कामना की जाती है, जब किसी के बारे में कहा जाता है मर गया तो उसकी उम्र बढ़ती है, लेकिन ये उम्र आपके नाम है, ये उम्र आप सबके नाम है, क्योंकि सच में आपने मुझे नई ज़िंदगी दी है। आ, इतने हमले के बाद मुझे आपने नई ताकत दी है। मुझे एक और बड़े विश्वस्त सूत्र ने बताया कि ये दस परसेंट हमला था, 90% बड़ा हमला तुम पे और करने की तैयारी है। बहुत बड़े-बड़े ताकतवर लोग हैं, बड़े-बड़े पॉलिटिकल लोग हैं, बड़े-बड़े पूंजीपति लोग हैं। हमने कहा हम उनको भी स्वीकार करेंगे। तो आप मेंटली तैयार रहिएगा कि अभी 90% हमला 4PM पे होना बाकी है। आने वाले दिनों में कुछ और कहानियां, कुछ और किस्से, कुछ और बातें आएंगी। आपसे रिक्वेस्ट ये है, सिर्फ चैनल को देखते रहिएगा। जब फुर्सत हो चैनल के 15 दिन का, 20 दिन का ट्रैक रिकॉर्ड चेक करते रहिएगा कि किसी भी वीडियो में आपको ऐसा लगा कि मैं अपने रास्ते से भटक रहा हूँ, मैंने अपनी बात से मुकर रहा हूँ, तो मुझे जरूर बताइएगा। मैं वादा कर रहा हूँ, ये हमले कितने भी तेज करें, कितने भी बड़े करें, आपका साथी आपके भरोसे के साथ आपके साथ खड़ा रहेगा। और ये जो आपने मुझे प्यार किया, मैं इसके लिए हाथ जोड़ के आपका वंदन करता हूँ, अभिनंदन करता हूँ। ये मेरे जीवन की सबसे बड़ी दौलत है। ये सब्सक्राइबर, ये बासठ लाख चालीस हजार सब्सक्राइबर नहीं है, ये बासठ लाख चालीस हजार मेरे जीवन है। हर, हर सब्सक्राइबर ने मुझे जीवन दिया है मेरे साथ खड़े होकर। हर सब्सक्राइबर ने मुझे ताकत दी है कि वो मेरे साथ एक भावना के साथ खड़ा है। तो मेरे लिए उसको कोटि कोटि नमन। और मैं फिर वादा, मैं आपकी उम्मीदों पर हमेशा खरा उतरता रहूँ। शुक्रिया, थैंक यू।